हाल ही में फिलीपींस सरकार ने चीन पर दक्षिण चीन सागर में बार बार आक्रामक, गैर पेशेवर और अवैध कार्रवाई करने का आरोप लगाया। यह बयान पिछले हफ्ते दोनों देशों के बीच हवा और समुद्र में कई झड़पों और घटनाओं के बाद आया है। इस घटनाक्रम ने एक बार फिर दक्षिण चीन सागर विवाद को सामने ला दिया है। आइए समझते हैं दक्षिण चीन सागर विवाद क्या है। दरअसल दक्षिण चीन सागर चीनी मुख्यभूमि के दक्षिण में स्थित है। यह एक रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण समुद्री क्षेत्र है, जहां चीन अधिक शक्ति का दावा करने के लिए नियंत्रण चाहता है। हालांकि चीन के दावों का अन्य देशों द्वारा व्यापक रूप से विरोध किया गया है। अमेरिका ने चीन के क्षेत्रीय दावों को चुनौती देने और दक्षिण चीन सागर के राजनीतिक और आर्थिक हितों की रक्षा करने के लिए हस्तक्षेप किया है। इसने दक्षिण एशिया में अपनी सैन्य गतिविधि और नौसैनिक उपस्थिति बढ़ा दी है, जिससे चीन के विरोधियों को हथियार और सहायता मिल रही है। अमेरिकी ऊर्जा सूचना एजेंसी का अनुमान है कि दक्षिण चीन सागर के नीचे 11 बिलियन बैरल तेल और 190 ट्रिलियन क्यूबिक फीट प्राकृतिक गैस है। इसके अतिरिक्त यह सागर एक महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग है, जहां वर्ष 2016 में वैश्विक व्यापार का 21% से अधिक, जो 3.37 ट्रिलियन डॉलर के बराबर है, इन जल मार्गों से होकर गुजरा। चीन फिलीपींस टकराव। दरअसल दक्षिण चीन सागर में 9 डैश लाइन चीनी मानचित्रों पर समुद्र में चीन के क्षेत्रीय दावों को सीमांकित करती है। यह लाइन चीन की मुख्य भूमि से 2000 किलोमीटर दूर तक तथा फिलीपींस, मलेशिया और वियतनाम से कुछ सौ किलोमीटर की दूरी तक जाती है। हालांकि चीन ने कभी भी 9 डैश लाइन के निर्देशांक स्पष्ट रूप से नहीं बताए हैं और यह लाइन समुद्री क्षेत्रीय मुद्दों पर संयुक्त राष्ट्र संधि के तहत अनुमत सीमा से कई मील आगे तक जाती है, जिस पर चीन ने हस्ताक्षर किए हैं। स्कारबोरो शोल का उदाहरण लें, जिसे हुआंगयान द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। यह फिलीपींस के ईजेड के अंतर्गत आता है, लेकिन चीन इस पर दावा करता है। विवाद का समाधान कैसे हो सकता है, यह कहना मुश्किल है, क्योंकि इस विवाद का त्वरित समाधान असंभव प्रतीत होता है, खासकर तब जब चीन ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधिकरण के फैसले को मानने से इनकार कर दिया है। साथ ही यह आशंका स्पष्ट है कि दक्षिण चीन सागर विवाद जल्द ही अगला वैश्विक संघर्ष बन सकता है, जिसके परिणाम गंभीर होंगे। आज का प्रश्न, दक्षिण चीन सागर के संदर्भ में 9 डैश लाइन क्या दर्शाती है? ए. अंतर्राष्ट्रीय कानून द्वारा स्थापित एक समुद्री सीमा। बी. संयुक्त राष्ट्र द्वारा नामित दक्षिण चीन सागर में पारिस्थितिक संरक्षण क्षेत्र। सी. चीनी मानचित्रों के अनुसार दक्षिण चीन सागर में चीन के क्षेत्रीय दावे। डी. प्राचीन सभ्यताओं द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला एक ऐतिहासिक व्यापार मार्ग।